लेकिन पीमसी ने इसका क्या हाल बन्दा दिया है एक समय था जब बंगला देश की अर्थेववस्ता को मजबुत बनाने में यह अपना बड़ा योगदान देता था आटीमसी ने इसे गोटा लेका गड़ बना दिया है एक समय था जब बंगल में एक से बढ़कर एक नए विज्ञानी खोज हुआ करती थी आटीमसी के राज में जगा जगा बम बनाने की होम इंडस्ट्री चल रही है एक समय था जब बंगल गुस पेठियों के खिलाब क्रांती किया करता था लेकिन आज टीमसी के सवरक्षन में यहां गुस पेठिये फ़लफुल रहे हैं साथियों आज स्थिति ये है कि बंगल में अपनी आस्ता का पालन करना भी गुना हो गया है बंगल में टीमसी सरकार राम का नाम नहीं लेने देती जय स्री राम जय स्री राम बंगल में टीमसी ये सरकार राम नौमी नहीं मना ने देती कॉंग्रेस और लेफ्ट के लोगों ने भी राम मंदर के विरूत मोर्चा खोल रखा है आप मुझे बताईए साथियों क्या टीमसी कॉंग्रेस और लेफ्ट के हाथ में ऐसे लोगों के हाथ में ये महान देश सौंपा जा सकता है क्या ये देश उनको दे सकते हैं क्या साथियों टीमसी कॉंग्रेस के इंडिय अलायंस ने तुष्टी कराण और वोट बेंक की पॉलिटिक्स के आगे गुटने टेक दिये हैं कॉंग्रेस और इंडिय अलायंस के लोग कहते हैं कि मोदी के खिलाप वोट जिहाद करो वोट जिहाद यहाँ टीमसी के हमेले ने कहा है कि हिंदूओं को बगीरती में बहा देंगे सोचिए इतनी हिम्मात इतना साहस यह सब किसके सहारे हो रहा है इन लोगों ने बंगाल में हिंदूओं को दोयम दर्जे का नागरिक बना कर रख दिया है साथ्यों तुष्टी करण की जीद में अब इंडिय अलायंस एसी एस्टी ओबीसी को मिलने वाला आरक्षण भी छिनना चाहता है यह लोग कह रहे हैं कि आरक्षण अम मुसल्मानों को दिया जाए और भी आदादुर्ण नहीं थोड़ा सा नहीं पूरा का पूरा रख्षण मुसल्मानों को दिया जाए क्या आपको ये बात मंजूर है क्या आप इसे स्विकार करेंगे क्या ये देश दलीतों के साथ अन्याय स्विकार करेगा क्या ये देश आदिवाच्चों के साथ अन्याय स्विकार करेगा क्या ये देश पिछणों के साथ अन्याय स्विकार करेगा और देखिए करना टका में तो कॉंग्रेस OBC को मिलने वाला रिजर्वेशन सारे के सारे मुसल्मानों को दे भी चुकी है इसलिए बंगाल के मारे भाई भेहन आपको बहुत सतर्क रहने की जरुरत है साथ यो वोट बंक की इसी राजरीती ने CAA जैसे मानवता की रख्षा करने वाले कानून को बिलेन बना दिया रातो रात CAA कानून तो पीडितों को नागरिक्ता देने का कानून है इससे किसी की नागरिक्ता नहीं छिन्ती लेकिन कॉंग्रेस टीमची जैसे दलो ने इसे भी अपने जूट के रंग से रंग दिया ये लोग विबाजन के पीडितों को उनका हक देने का विरोग कर रहे हैं ये लोग मत्वा सातियों को नाम शुद्र सातियों को नागरिक्ता देने के खिलाप है इतना ही नहीं कि एसी एक कानून को खत्म करने तक की बाते कर रहे हैं लेकिन आज मैं टी एम सी ओ या कोगिरेत या फिर इंडिय अलाएंस मैं डंके की चोट पर बंगाल को पांच गारंटी दे रहा हूँ पांच गारंटी दे रहा हूँ जब तक मोदी है धर्म के आधार पर आरक्षण नहीं दिया जाएगा दूसरी गरंटी जब तक मोदी है एससी, एस्ती, ओबिसी का आरक्षान कोई खत्म नहीं कर पाएगा इस्ती गरंटी जब तक मोदी है राम नौमी मनाने से भगवान राम की पूजा से कोई आपको रोक नहीं पाएगा चौथी गरंटी जब तक मोदी है राम मन्दिल पर सुप्रीम कौड का जो फैसला है उस फैसले को कोई पलट नहीं पाएगा और पाँचवी गरंटी जब तक मोदी है सीए एक कानुन को भी कोई रद नहीं कर पाएगा और आप जानते हैं मोदी की गरंटी यानि गरंटी पूरा होने की गरंटी जाय स्री राम मोदीर गरंटी होलो गरंटी पुर्णो होबार गरंटी साथियों हमारा बरकपुर्तो जूट इंडस्टी का हब रहा है गंगा मैया के आशिरवाद से यहां खेती के साथ साथ कॉटन पेपर और इंजिनियरिंग की इंडस्टी फली फुली थी लेकिन आठ जूट इंडस्टी बिहाल है मजदूरों की सूद लेने वागा कोई है नहीं यह तब है जब मोदी ने जूट के समर्थन मुल्य में काफी बडोत्री किये हमने अनाज चीनी को जूट के बैग में ही पैक करने का नियम बनाया जिससे जूट किसानों को मदद मिले लेकिन जूट की इस दर्की पर टी-म सी केवल जूट बोल रही है साथियों टी-म जी जैसी ब्रस्ट पार्टियां हिंदुस्तान के इतियास में बहुत कम दिखती है यहाँ जनता खुद नारे लगा रही है एक-एक नागरिक बोल रहा है चीख-चीख करके जनता बोल रही है चोर धोरो जैल भोरो चोर धोरो यानि चोरों को गिरपतार करो और उन्हें जेल में डालो यह नारा विपक्स की किसी पार्टी ने नहीं दिया है यह नारा दिया है बंगाल की जनता ने आप लोगों ने दिया है साथ्यों में एक जानकरी आपको देता हूँ ज़रा ध्यान से सुनिये कुछ साल पहले TMC सरकार पर CAG की रिपोर्ट आई थी आप कल्प ना कर सकते हैं कि उस रिपोर्ट में क्या कहा गया उस रिपोर्ट में कहा गया है कि TMC सरकार ने 2,30,000 करोड रुपिये का कोई हिसा भी नहीं दिया है CAG कह रही है 2,30,000 करोड रुपिये कितने कितने 2,30,000 करोड रुपिये इसका कोई हिसा भी नहीं है ये पैसे कैसे और कहा खर्च हुए किसके जेब में गए कोई हिसाब किता भी नहीं है ये बहुत बड़ा गोटाला है इसका एक और बहुत बड़ा उदारण है तीचर भरती गोटाला आपको तो पता है कि इस तरह तीचर भरती के लिए राजसरकार ने रेटकार बनाए हुए थे इस रेटकार खुले बाजारों में बेचे जाते थे यहाँ पदों की बोली लगती थी और इतना ही नहीं इस गोटाले के लिए OMR सीट्स को चलाया गया फरजी इंटर्यू लिए गये और कौट को भी कहना पड़या कि गोटाले के पिछे सरकारी मशीनरी है यह हाल बना दिया है टीएमसी ने हमारे बंगाल का साथियों मोधी बंगाल में हुई इस लूट की पाई पाई का हिसाब लेगा यह जो नोटों के पहाड निकल रहे है इन पहाड के मालिकों को छोड़ा नहीं जाएगा मैं प्रस्टाचार के पीडित हर बंगाल बाची को कहूंगा कोई भी प्रस्टाचारी कान खोल के सुनलो यह मोधी है कोई भी प्रस्टाचारी बचने वाला नहीं है और देखिए यह जो करोडों रुपिये इनसे बरामद हो रहे हैं यह पीडितों को वापिस कैसे मिले मोधी इसके लिए भी कानूनी रास्ता खोज रहा है जाज्यों टीमसी सरकार के कुशासन का बहुत बुरा असर हमारी माताओ बहनों पर पड़ा है हमारे SCST परिवारों के स्थिती सबसे खराब है संदेश खाली में क्या हो रहा है ये पुरा देश देख रहा है संदेश खाली के गुनेकार को पहले टीमसी की पुलिस ने बचाया अब टीमसी ने नया खेल शुरू किया है टीमसी के गुने संदेश खाली बहनों को डरा रहे है धमका रहे है सिर्फ इसलिए कि अत्याचारी का नाम साह जहाँ शेख है उसके गर से बंबंदूग निकल रहे हैं लेकिन वोट बैंक को खुश करने के लिए टीम सी उसको क्लीन चिट दिलवाने में जुटी है साथ यो विशित भारत के लिए विशित बंगाल जरूरी है यहां किसानों और उद्योगों का उन्यन जरूरी है इसके लिए आपको बैरतपूर से अर्जुन सींजी को भारी बहुमत से विजय बना है कमल चाप पर पड़ा आपका हर भोट सीधा मोदी को पड़ेगा आपको पी-एम-सी के गुंडों से डरने की जरूरत नहीं है भारी मतदान करना है करेंगे भारी मतदान करेंगे हर पोलिंग बुच जितेंगे अच्छा मेरा एक काम करेंगे ज़रा हाथ उपर करके बताईए मेरा काम करेंगे ज्यादा से ज्यादा परिवारों में जाईए ज्यादा से ज्यादा लोगों को मिलिए और कहिएगा कि मोदी जी आए थे और मोदी जी ने आपको जैस्री राम कहा है बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद